नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। बड़ी खबर दिल्ली शराब घोटाले मामले से सामने आ रही है, जहां आज एक बार फिर से कोर्ट से manish sisodia को बड़ा झटका लगा है। ये झटका CBI के मामले में लगा है। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। आज दरअसल manish sisodia की दिल्ली के Rouse Avenue Court में पेशी हुई थी और कोर्ट ने एक बार फिर से manish sisodia की न्यायिक हिरासत को 22 सितंबर तक के लिए बढ़ा दिया है। तो एक बड़ा झटका manish sisodia को। और इस बड़ी खबर पे मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. क्या कुछ हुआ सुनवाई के दौरान और कितना बड़ा झटका है ये manish sisodia के लिए?
देखिए, manish sisodia की जो दिवाली है, छठ है, दशहरा, भैया दूज, ये सब Tihar Jail के अंदर। और आज देखिए कितने भोलेपन नादान होकर ये कोर्ट के अंदर प्रवेश किए। मीडिया वाले मौजूद थे, लेकिन चुपचाप ये देखिए शांत, just like a good boy, he was, he just came and went.
आज विक्ट्री का साइन नहीं दिखाया,
ना विक्ट्री का साइन दिखाया, ना मोदी को चुनौती दी, ना अडानी के बारे में कुछ कहा। ये जज नागपाल के कोर्ट में जा रहे हैं, Rouse Avenue Court के अंदर, और सारी हेकड़ी निकल गई। लेकिन कोर्ट में जो कुछ हुआ उससे ये साफ-साफ पता चल रहा है कि manish sisodia, sanjay singh, arvind kejriwal की जो पूरी की पूरी टीम है, लीगल टीम, उसकी स्ट्रेटजी क्या है। स्ट्रेटजी साफ है, चीजों को लंबा करो ताकि बाद में तुम सुप्रीम कोर्ट के पास जाओ तो सुप्रीम कोर्ट के जज भी ये पूछने को बाध्य हो जाएं कि कब तक इसको जेल में रखोगे, कब तक ये काम चलेगा, कब तक ये सुनवाई चलेगी। आज जब आमना सामना हुआ कोर्ट के अंदर CBI और manish sisodia के वकीलों की, तो पहली बात जो समझाई गई, जो बताई गई कोर्ट को कि सुप्रीम कोर्ट में बेल के ऊपर सुनवाई हो चुकी है, फैसला रिजर्व रखा गया है और इसलिए जो है उसी संदर्भ में जो है कोर्ट जो है फैसला करे। तो एक तो मसला सुप्रीम कोर्ट, आ, जस्टिस ना, जज नागपाल को बता दिया गया। अब वहां मसला चलता है, क्या फैसला हुआ पहले ये जान लीजिए। 22 तारीख तक के लिए जो है अगली सुनवाई टाल दी गई है, न्यायिक हिरासत जो भरा दी, बढ़ा दिया गया है। अब पता नहीं किताब उताब के बारे में कुछ उन्होंने नहीं बताया कि भाई कितनी किताब चाहिए। शायद सोलह सोलह किताब लेकर के गया है sanjay singh, तो वो शायद आपस में एक्सचेंज कर रहे हो। खैर कोई बात नहीं। क्या हुआ वहां पिछली बार जज नागपाल ने कहा था, देखिए कैसे स्ट्रेटजी इनकी आगे बढ़ाने की, चीजों को टाल, टालम टोल करने की, कि जो तमाम दस्तावेज हैं, जो चार्जशीट्स वगैरह जो है वो आरोपियों को मुहैया कराया जाए। तो CBI ने कहा कि हुजूर हमने आपके आदेश के मुताबिक हमने इन लोगों को मुहैया करा दी, तो Manish Sisodia के वकील की तरफ से कहा जाता है कि बड़ा पेचीदा मसला है, सीरियल में बना के नहीं दिया गया है, हमें बड़ी कठिनाई हो रही है, हम नहीं पढ़ पा रहे हैं, बड़ा दिक्कत, बहुत उलझन, ये तो लंबा चलेगा। तो CBI की तरफ से कहा गया कि अगर आपको ये दिक्कत थी तो वहीं बताते,
जी, कोर्ट में क्यों बता रहे हैं?
हाँ पहले ही बताना था।
जी,
आप चीजों को लंबा लंबा कर रहे हैं और उसके बाद कह रहे हैं कि भाई अब हमको पढ़ने में दिक्कत हो रही है, मामला उलझा हुआ है, अभी देखते जाइए अभी कैसे इनकी चोरी पकड़ी गई। फिर उसके बाद CBI ने कहा कि देखिए हुजूर, ये टाइम बाय करने का जो है स्ट्रेटजी ये लोग कर रहा है, ये शाम में आते हैं, शाम में जब ऑफिस बंद होने लगता है तब ये शाम में आते हैं और उसके बाद बैठते हैं, फिर चले जाते हैं। और अब तक अब तक सिर्फ दो बार आए हैं और ये कह रहे हैं कि भाई पहले दस्तावेज नहीं दिया जा रहा, तो ये नहीं किया जा रहा, वो उलझा हुआ है, और अब तक सिर्फ दो ही बार आए हैं ये, और शाम में आते हैं फिर उठ के चले जाते हैं, भाई ऑफिस का टाइम जो टाइम होगा तो उसमें होगा। तो ये जो वकील हैं Manish Sisodia के, वो कह रहे हैं कि देखिए हम तो जाते हैं, लेकिन इन लोगों ने कहा था कि हम लोग सुप्रीम कोर्ट में जो सुनवाई चल रही है उसमें व्यस्त हैं, बताइए बहानेबाजी। तो जज साहब ने फिर कहा कि भाई जितने दस्तावेज हैं तीनों चार्जशीट उसकी कॉपी आप दे दीजिए, और यह भी आदेश दिया वकीलों को कि आप जो CBI का जो माल खाना है, जहां स्टोर, जहां सारे दस्तावेज होते हैं, वहां पे आप एप्लीकेशन दें, और टाइम बाउंड कर दिया।
जी,
इस तरह के आदेश कोर्ट से बहुत ही कम मिलते हैं, क्योंकि सारे लोग अपने मुवक्किल के लिए, अपने क्लाइंट के लिए वकीलों को पैसा दिया किस लिए जाता है, घर में बैठने के लिए थोड़ी। तो जज नागपाल ने कहा कि भाई आप अप्लाई कीजिए और हर रोज, अब देखिए अभी तक तो दो ही बार गए, तो जज साहब को समझ में आ गया कि देखिए ये जो है चीजों को खींचने की जो है एक इन लोगों ने एक स्ट्रेटजी तैयार की है।
जी,
तो जज साहब ने कहा कि रोज दो बज, दो बजे से पांच बजे वहां जाओगे, सारे दस्तावेज को देखोगे। तो अब ये देखिए, एक तो कोर्ट की तरफ से आपको राहत भी नहीं मिल रहा, जेल भी जा रहे हैं आप बहाने, क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में यह आर्गुमेंट हो कि देखिए बड़ा लेट हो रहा है। क्या हुआ था सुप्रीम कोर्ट में यह भी समझ लीजिए कि कैसे ये एक दूसरे चीजों से रिलेटेड है।
जी,
सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस खन्ना ने क्या पूछा था? जस्टिस खन्ना ने इन लोगों से पूछा था कि बताओ भाई कब तक चलता रहेगा, चार्जशीट दायर हो गया, अभी तक हियरिंग शुरू नहीं हुई है, तो किसकी गलती है?
वैसे तो कहेंगे कि भाई, तो वहां पे बताया गया कि देखिए लगभग 21 से तीस हजार डॉक्यूमेंट्स हैं और 290 गवाह हैं, और ये एमपी एमएलए कोर्ट के तहत हो रहा है, जिसमें दो साल में फैसला आना ही आना है, और फैसला जल्दी आए इसके लिए कोर्ट को रोज जो है उसमें मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन अब इनके वकील जा ही रहे हैं दो बार, शाम में जाते हैं, चीजों को कहते हैं ना, वो कहते हैं कि भाई देखिए हमको तो अभी तक तो अभी तक तो हम पढ़ नहीं पाए हैं, और यही बात को लेकर के वो सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं, जहां सुप्रीम कोर्ट के जज को पूछना पड़ जाता है कि ये कब तक चलेगा, कितना लंबा चलेगा। तो ये आप देखिए कि आज तो स्ट्रेटजी भी इनकी पकड़ी गई और साथ ही साथ इनका बेल भी जो है वो जमानत नहीं मिली।
तो घूम फिर के वही सवाल खड़े होता है कि ये कब तक लंबा चलेगा।
ये तब तक लंबा चलेगा जब तक ये जो <laughs> इसकी सुनवाई खत्म नहीं हो जाती, क्योंकि आप देखिए मामला सुप्रीम कोर्ट में भी फंसा हुआ है, सुप्रीम कोर्ट में सारी सुनवाई हो गई है, जज साहब भी अब उनको पास भी ये खबर गई होगी, जान रहे होंगे, पहचान रहे होंगे भाई क्यों लेट हो रहा है, नहीं हो रहा है, इसलिए मुझे लग रहा है कि उसको रिजर्व कर लिया गया है। और आखिर दौर में वहां सुप्रीम कोर्ट के जजेस बड़े नाराज हो गए थे अभिषेक मनु सिंघवी के ऊपर। उन्होंने कहा था कि भाई यार ये तो सिर्फ बेल देने का मसला है, ये तीन तीन दिन जो है हम बर्बाद नहीं कर सकते, इतना टाइम जो है सुप्रीम कोर्ट का वो किसी व्यक्ति को बेल देने के लिए नहीं हो सकता। अब कई सारी चीजें जो है उसमें उलझी हुई हैं कि भाई मनी ट्रेल।
लेकिन फिलहाल तो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला जो है जमानत पे सुरक्षित रखा है, क्या उम्मीद जताया जाए कब तक सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फैसला आएगा?
देखिए ये फैसला तो सुप्रीम कोर्ट ही करेगी, लेकिन जल्द से जल्द आ जाए ताकि दूध का दूध पानी का पानी ये भी समझ में आ जाए भाई क्या है नहीं है, क्यों दिया गया, कितना दम है। लेकिन एक बात तो तय है कि जेल से ये बाहर निकलेंगे। इतने इन्फ्लुएंशियल लोग हैं, इतने पावरफुल लोग हैं, 18-18 मंत्रालय जिस व्यक्ति के पास था, ये तो हिंदुस्तान में क्या दुनिया में कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं होगा जो किसी सरकार में 18-18 मंत्रालय खुद लेके बैठा हुआ हो। इतने पावरफुल व्यक्ति को अगर आप एक शराब घोटाले में आरोपी है, वो चीफ आर्किटेक्ट है कोर्ट के मुताबिक, वो अगर बाहर जाएगा तो वो तो गवाहों को, दस्तावेजों को, सबूतों को इन्फ्लुएंस या नष्ट करने में वो सक्षम है और वो जरूर करेगा। गिवन द प्रेसिडेंस, जिस तरीके से वो फोन को तोड़वा रहा था, जिस तरह से फाइलों को गायब करवा रहा था, और जिस तरीके से शीश महल के कांड में हमने देखा कि किस तरीके से पूरी की पूरी पार्टी arvind kejriwal को बचाने के लिए, पूरी की पूरी सरकार arvind kejriwal को बचाने के लिए विजिलेंस डिपार्टमेंट के कमरे में लोगों को रात के अंधेरे में चोरों की तरह घुसा देते हैं और उसका फोटोकॉपी करके ले आ जाते हैं। तो ये आप समझिए कि इससे जांच में इसलिए इंपैक्ट होगा क्योंकि तमाम सवाल जवाब के बाद manish sisodia हो या कोई भी हो, इन लोगों को लाइन ऑफ इन्वेस्टिगेशन भी मालूम है, क्या क्या लूप होल्स है इस केस में वो भी मालूम है, कहां कहां ये पकड़े गए हैं वो भी मालूम है, और पावरफुल तो है ही, बड़े बड़े मुख्यमंत्री जिसको क्लीन चिट देता हो, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहता हो कि भाई ये तो कट्टर ईमानदार है।
लेकिन क्या इतना आसान है? क्योंकि Rouse Avenue Court में अब अगली सुनवाई बाईस तारीख को होगी। दो अलग अलग मामले हैं, एक ED का मामला है, सीबी का CBI का मामला है, तो एक जगह से छूटेंगे दूसरी जगह से फंसेंगे।
देखिए है क्या मसला, ED सिर्फ और सिर्फ मनी लॉन्ड्रिंग के केस को देख रही है कि जो कैश दिए गए, जैसे संजय सिंह के घर पैसे दिए गए, वो पैसा कहाँ गया, वो मनी ट्रेल, वो उसमें इलीगैलिटी है या नहीं है, मनी लॉन्ड्रिंग किया गया, हवाला के जरिए पैसे ट्रांसफर किए गए, कैसे किए गए, ये ED के कार्य क्षेत्र में है। और CBI जो है वो क्रिमिनलिटी को देख रही है कि आपने जो कानून बनाए, क्या ये कानून दिल्ली सरकार को मदद पहुंचाने के लिए आप बना रहे थे, एक बढ़िया कानून आप लेकर के आ रहे थे, या फिर आपने गैर कानूनी तरीके से इस कानून को पारित करके आपने शराब माफियाओं को फायदा पहुंचाने की एक डेलिबरेट कोशिश की या नहीं की। तो ये दोनों अलग-अलग मसला है। मजेदार बात यह है कि पैसे का लेन देन भी हुआ और ये जो कानून बनाया गया ये शराब माफिया को फायदा पहुंचाने के लिए बनाया गया।
जी, धन्यवाद अपडेट के लिए। तो एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ने manish sisodia की जमानत याचिका पर फैसला सुरक्षित रखा है, तो दूसरी तरफ आज सिसोदिया की दिल्ली के Rouse Avenue Court में पेशी हुई, जहां से भी उन्हें आज कोई राहत नहीं मिली है। 22 तारीख को अब अगली सुनवाई होगी। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.